मायावती के समर्थक हैं आप?
मायावती नहीं, बहन मायावती, सम्मान से किसी का नाम लिया जाता है, वो आदरणीय है, बड़े हैं।
बहन मायावती जी।
हाँ, पूर्व मुख्यमंत्री थे यूपी की सो है, तो हम बोले काश वो भी रहती तो कोई गलत बात नहीं थी सो है, क्योंकि वो अच्छे इंसान है सो है।
हाँ। अच्छा, तो कैसे देख रहे हैं, भाजपा जीत गया,
जीत गया, वोट पड़ा होगा तो जीत गया, और नहीं तो कुछ उल्टा पुल्टी होगा तो जीताओ कुछ, जीतता कैसे है?
कैसे उल्टा पुल्टा कौची मतलब?
मैंने एन्ने उन्ने this that so है।
एन्ने ने देखो जी,
अरे देख रहे हैं ब्रदर, बस अच्छे थे, एन्ने उन्ने वोट पड़ा होगा तब जीता होगा ना।
क्या क्या एन्ने ओन्ने मतलब ईवीएम घोटाला तो काहे ने बोलिए ना, एन्ने ओन्ने का मतलब कौची हुआ?
ना ये सब हम काहे कर सकते किसी पेटी में, मैंने इधर उधर इधर मतलब थोड़ा वोट डाइवर्ट हुआ इधर से उधर सो है, वो हो सकता है सो है।
यहाँ देख के बोलिए ना, यहाँ
वहाँ शर्म आता है कैमरा में देखने में।
है
तो कुछ किए नहीं, बेरोजगारी में क्या भाषण देंगे सो है।
इधर देखो ना भैया, हमारा देने देखो, हम हमरा शर्म लग रहा लो।
हाँ ना तोरा ना हमरा लगित है ना।
हाँ तो सुनो ये, तो भाजपा से आप लोग नाराज है?
हाँ काहे नाराज रहेंगे, सब अपना अपना जगह खड़ा है सो है, कोई जीत रहा है जीते दीजिए सो है, जो मेहनत करेगा वो जीतेगा सो है।
तो एन्ने देख के बोला ना जी।
उतना कस के यार तुम बोलो कान का।
पांच राज्यों में चुनाव हुआ जिसका परिणाम आ गया। आज भी एक राज्य का परिणाम आना बाकी है, चार राज्य का परिणाम आया है, जिसमें से तीन राज्यों में भाजपा परचम अपना लहराई है। और बात कर ले दो राज्य की तो एक तेलंगाना मात्र कांग्रेस जीती और आज मिजोरम का रिजल्ट आने वाला है। इसी मुद्दे पे हम बात करेंगे। अमन लाल है हमारे साथ, कैसे देख रहे हो अमन?
देखिए, चुनाव है, जनता ने जनादेश दिया है, उसका हम सम्मान करते हैं। और जहाँ जहाँ कांग्रेस जहाँ इंडिया गठबंधन जहाँ चुनाव लड़ रही थी, वहाँ वहाँ जहाँ जैसे कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान, वहाँ हम लोग की थोड़ी सी रही है कमी, वहाँ अगले चुनाव में हम लोग प्रयास करेंगे।
हम्म,
और आप राजस्थान, मध्य प्रदेश का या छत्तीसगढ़ का अगर आप देखते हैं तो वहाँ हर पाँच साल पे सरकार बदलती है, कोई नई बात नहीं है।
अच्छा, हम्म,
वहाँ पे जो जनता का अपना मैंडेट है वो हर साल बदलती है, तो इसे घबराने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन माइलस्टोन वाली बात यह है कि हम लोग तेलंगाना में अपनी सरकार बना है, जो साउथ का जो गढ़ है उसको हम लोग मजबूत कर रहे हैं।
हाँ,
rahul gandhi की बात रही, rahul gandhi असली में मटेरियल हैं, इन्होंने दिखा दिया है कि इंडिया गठबंधन इस बार लोकसभा के चुनाव में बीजेपी को धूल चटाने के लिए तैयार है।
अमन लाल की क्या लग रहा है अब क्या होगा चौबीस में? अब हाँ, अच्छा,
ये स्टेट इलेक्शन था, स्टेट के मुद्दे कुछ और होते हैं, सेंट्रल लेवल के मुद्दे कुछ और हैं। तो लगता है स्टेट में पलड़ा भारी था बीजेपी का तो जीत गए, लेकिन सेंटर में तो पूरी इनकम्बेंसी उनके खिलाफ है। अडानी अडानी अंबानी की जो दोस्ती है वो छुपी नहीं है मोदी जी की। जिस तरह से ये लोग कर रहे हैं, इधर का माल उधर घपला कर रहे हैं, सबको मालूम है जनता को। जनता को खैर ये लोग भटकाने का काम कर रहे हैं राम मंदिर ये सब के नाम पे, लेकिन जनता को सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ से मतलब है, वो है रोजगार, रोटी कपड़ा मकान से, जो जनता को नहीं मिल रहा है। इसके लिए जनता पूरी तरह से बीजेपी पे आक्रोशित है। इसीलिए से स्टेट में जो भी रिजल्ट आया हो उससे कोई मतलब नहीं है। अभी 2024 का चुनाव सामने है, वहाँ इंडिया गठबंधन।
किस वजह से कांग्रेस हारी?
कांग्रेस वहाँ के जो राज्य के जो राजनीतिक मुद्दे होंगे वहाँ पे कांग्रेस नहीं उतर पा रही होगी, इसीलिए हारी। और ये हारना तो और अच्छा बात है, तो डेमोक्रेसी है, चुनाव है। एक एक दल को हारना तो एक दल को जीतना है, इसमें घबराना क्या है? ये तो भाई जनता मालिक है, जनता जिसको लाएगी वो जीतेगी। हाँ, कहीं हम लोग की तपस्या में कमी रह गई होगी, इसीलिए हम लोग हार गए, लेकिन अगला बार हम लोग मजबूती से आएंगे।
तो भाजपा करे सबका साथ सबका विकास लेके जा रहे हैं, तो इसलिए मेरा सरकार बन रहा है।
हम कह दिए कभी किसी का साथ देवे नहीं, बस अडानी अंबानी का साथ आ जनता का विनाश करना जानती है ये, यही मोदी सरकार।
अच्छा, कौन? क्या बात कर रहे हो?
ये लोग कहते कि हवाई जहाज वालों को, मतलब हवाई चप्पल वालों को हवाई जहाज से घुमाने का काम करेंगे, लेकिन आज वही हवाई चप्पल वाला का जो चप्पल है उसका फीता टूट गया है और उसको ट्रेनों पे चढ़ना दुश्वार हो गया है।
हम्म
तो ये सबका साथ नहीं है, बस अडानी अंबानी का साथ है और जनता का विनाश है। आज दिन पर दिन ट्रेनों की संख्या कम हो रही है और वंदे भारत ये सब जो ट्रेन है उसकी संख्या बढ़ा रही है। क्या इससे सबका साथ सबका विकास होगा? एक एक हज़ार रुपया जो आदमी एक दिन में नहीं कमा पाता है, पाँच सौ रुपया छः सौ रुपया की मजदूरी करता है, वो एक हज़ार के ट्रेन पे कैसे चढ़ेगा? सोचने वाली बात है। इसीलिए मोदी नहीं आ रहे हैं, मोदी जा रहे हैं।
चौबीस में
हाँ, पूरे दिन जाने वाले हैं मोदी जी को भगाने वाले।
हाँ, स्टेट चुनाव से कोई फर्क नहीं पड़ेगी मोदी।
नहीं नहीं, स्टेट के मुद्दे कुछ और होते हैं, सेंटर के मुद्दे कुछ और होते हैं।
अच्छा,
सेंटर में वही सरकार चाहिए जो कि समावेशी सरकार हो।
हाँ
इंडिया अलायंस उसी विचारधारा पे चल रही है।
हाँ, तो क्या होगा आगे, क्या होगा, प्लानिंग क्या है इंडिया वालों की?
आगे यही है, इंडिया वालों की यही प्लानिंग है कि पूरी तरह से मिलजुल के कोऑपरेटिव तरीके से सारे दलों को एक साथ बैठाकर सीट शेयरिंग के मुद्दे पे।
हाँ। हाँ, देखिए और भी यहाँ भैया लोग हैं, मायावती चिल्ला रहे थे दूरिये से, हम सुन रहे थे। मायावती के समर्थक हैं आप?
मायावती नहीं, बहन मायावती, सम्मान से किसी का नाम लिया जाता है, वो आदरणीय है, बड़े हैं।
बहन मायावती जी।
हाँ, पूर्व मुख्यमंत्री थे यूपी की सो है, तो हम बोले काश वो भी रहती तो कोई गलत बात नहीं थी सो है, क्योंकि वो अच्छे इंसान है सो है।
हाँ, अच्छा, तो कैसे देख रहे हैं भाजपा जीत गया,
जीत गया, वोट पड़ा होगा तो जीत गया, और नहीं तो कुछ उल्टा पुल्टी हुआ होगा तो जीताओ कुछ, जीतता कैसे है?
कैसे उल्टा पुल्टा कौची मतलब एन्ने ने देखो जी,
मैंने एन्ने उन्ने this that so है। अरे देख रहे हैं ब्रदर, भाई अच्छे थे, एन्ने उन्ने वोट पड़ा होगा तब जीता होगा ना।
क्या क्या है एन्ने ओन्ने मतलब ईवीएम घोटाला तो काहे ने बोलिए ना, एन्ने ओन्ने का मतलब कौची हुआ?
ना, ये सब हम काहे कर सकते किसी पेटी मैंने इधर उधर इधर मतलब थोड़ा वोट डाइवर्ट हुआ इधर से उधर सो है, वो हो सकता है सो है।
यहाँ देख के बोलिए ना, यहाँ
वहाँ शर्म आता है कैमरा में देखने में।
काहे
तो कुछ किए नहीं, बेरोजगारी में क्या भाषण देंगे सो है।
इधर देखो ना भैया, हमरा देने देखो, हम हमरा शर्म लग रहा लो।
हाँ ना तोरा ना हमरा लगित है ना।
हाँ तो सुनो ये, तो भाजपा से आप लोग नाराज है?
हाँ काहे नाराज रहेंगे, सब अपना अपना जगह खड़ा है सो है, कोई जीत रहा है जीते दीजिए सो है, जो मेहनत करेगा वो जीतेगा सो है, बैठे बैठे टिप्पणी
आए?
भाजपा के काम से खराब है।
क्या करेंगे सो।
क्या?
भाजपा के जो काम है उससे नाराज़गी है।
अच्छा, मायावती को चाहते हैं आप लोग?
अच्छी है नेत्री है, इसमें गड़बड़ क्या चाहेंगे उनसे नफरत काहे करेंगे? अच्छी नेत्री हैं।
अरे इन्हें देख के बोला ना जी।
उत्ता कस के यार तुम बोलो कान का तुम बाइट लोगे यार।
आए सुनिए ना, तो उनने देखो कोने केरा देखो, तो आप ना हम मित्र नहीं है आपके?
धीरे। हम अपने मित्र को देख रहे हैं भाई सो है। आप अपरिचित है, आप नए नए आपसे बातचीत हुई है।
अच्छा।
ये हमारे पुराने लॉ कॉलेज के हमारे साथी हैं सो है।
अच्छा, तो आप नाराज है मोदी जी से?
ऐसा बात तो नहीं, हम सबसे खुश हैं सो है, नाराज़ कहाँ रहेंगे सो है।
तो आप चाहते हैं कि भाजपा को बिहार में लाना
सब आए जो काम करे जो आए सो है, तो और क्या सो है।
है ना? हार गया तो
हार गया तो वर्क करे, प, प, क्या कहते हैं जनता के पास जाए, समझे क्यों हारे सो है।
क्या करें छात्र, वो आप सुने, अपनी प्रतिक्रिया नीचे कमेंट बॉक्स में दें। फेसबुक पे देख रहे वीडियो को शेयर कर लें, यूट्यूब पे देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।